अब बात करते हैं कालिंजर की। देखिए कालिंजर भी एक बहुत महत्वपूर्ण स्थल है उत्तर प्रदेश का, एक ऐतिहासिक स्थल, एक धार्मिक स्थल है, राइट। तो इससे जुड़े हुए जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको देखते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं कि ये स्थित कहाँ है कालिंजर, राइट। तो देखिए यहाँ पर है ये उत्तर प्रदेश का बांदा जिला, राइट। तो बांदे जिले में स्थित है कालिंजर। याद रहेगा आपको कि कालिंजर कहाँ पर है, बांदा में है। चलिए साथ ही साथ हम लोग यहाँ पर ये बात करते हैं कि जो बांदा जिला है इसके आसपास कौन से जिले हैं, कौन कौन से जिलों के साथ में ये अपनी बाउंड्री शेयर करता है, ठीक है। तो देखें यहाँ पर है महोबा जिला, महोबा के साथ में बांदा अपनी बाउंड्री शेयर करता है, राइट। हमीरपुर, उसके बाद फतेहपुर जिला, ठीक है, और चित्रकूट, तो इन जिलों के साथ में अपनी बाउंड्री शेयर करता है। इनको आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अब जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं कालिंजर से संबंधित उनको देखते हैं, ठीक है। देखिए इसके बारे में हम लोग पहले ही बात कर चुके हैं कि बांदा जिले में स्थित है कालिंजर, जो कि आपको याद रखना है, राइट। अब बात करते हैं दूसरे फैक्ट की। देखिए मध्यकाल से पहले यहाँ पर राजपूतों का शासन था, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। कालिंजर पर मध्यकाल से पहले या फिर कहें कि पूर्व मध्यकाल में यहाँ पर राजपूतों का शासन था, ठीक है। तीसरा फैक्ट देखें, देखिए महमूद गजनवी ने सन 1022 ईस्वी में यहाँ पर अटैक किया था, यहाँ पर आक्रमण किया था, राइट। तो ये भी आपको याद रखना है। अगला फैक्ट देखें, देखिए 1202 ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने चंदेल शासक है ये परमादिदेव, इसको हराया था, ठीक है। चलिए इसके बारे में थोड़ा बात करते हैं, ये परमादिदेव कौन है। देखिए परमादिदेव जो है वो चंदेल शासक हुए हैं, राइट। ये वही चंदेल शासक हैं जिनकी दुश्मनी थी पृथ्वीराज चौहान से, राइट। तो पृथ्वीराज चौहान ने भी चंदेलों पर आक्रमण किया था और ये जो चंदेल शासक है परमादिदेव, इसको हराया था, राइट। और ये जो युद्ध हुआ था पृथ्वीराज चौहान और परमादिदेव के बीच में, इस युद्ध में परमादेव परमादिदेव की तरफ से दो सेनापति उसके लड़ रहे थे, जिनका नाम था, एक का नाम था आहला और दूसरे का नाम था उदल, ठीक है। तो ये दो सेनापति थे जो परमादिदेव की तरफ से लड़ रहे थे पृथ्वीराज चौहान के खिलाफ, ठीक है। तो इस युद्ध में हुआ क्या था, पृथ्वीराज चौहान की जीत हुई थी और जो परमादिदेव है उसकी हार हुई थी। और साथ ही साथ में ये जो सेनापति थे, बहादुर सेनापति आहला और उदल, इनकी भी मृत्यु हो हो गई थी इस युद्ध में, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। तो इस कारण से होता क्या है कि ये वाला जो क्षेत्र है, एमपी वाला क्षेत्र, ठीक है, और जो बुंदेलखंड वाला क्षेत्र है, यहाँ पर ये जो दो सेनापति हैं आहला और उदल, इनकी याद में, ठीक है, इनकी वीरता को ध्यान में रखते हुए एक फोक म्यूजिक गाया जाता है जिसका नाम है आहला, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। आहला कहाँ पर गाया जाता है? तो ये बुंदेलखंड वाला रीजन है, विशेष रूप से वहाँ पर गाया जाता है, एमपी में गाया जाता है आहला। किसकी याद में? दो वीर सैनिक, वीर सेनापति, परमादिदेव के वीर सेनापति जो पृथ्वीराज चौहान के खिलाफ लड़े थे और उनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको याद रखना है। आगे बात करते हैं फैक्ट नंबर फाइव की। देखिए, शेर शाह सूरी जो है, शेर शाह सूरी की मृत्यु भी कालिंजर में होती है 1545 में, ठीक है। 1545 में शेर शाह सूरी की मृत्यु कालिंजर में होती है। और कैसे होती है? बेसिकली एक सैन्य अभियान में जो बारूद का एक विस्फोट हुआ था, बम का एक विस्फोट हुआ था, जिसके कारण से शेर शाह सूरी की मृत्यु हो जाती है कालिंजर में, राइट। अगला फैक्ट देखें, देखिए पंद्रह सौ छियानवे में जो सम अकबर है, अकबर ने यहाँ के शासक, कहाँ के शासक, कालिंजर के शासक जिनका नाम है रामचंद्र, इनको हराया था और कालिंजर पर अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया था, ठीक है। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं कालिंजर से संबंधित, राइट, जो कि आपको याद रखना है। फिर से एक बार देख लेते हैं। देखिए, ये उत्तर प्रदेश के बांदा जिले में है, जिसको कि आपको भूलना नहीं है, बांदा जिले में है। यहाँ पर पहले मध्यकाल से पहले यहाँ पर राजपूतों का शासन था, राइट। एक हज़ार बाईस ईस्वी में यहाँ पर जो है महमूद गजनवी ने अटैक किया था, राइट। बारह सौ दो ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने परमादिदेव को हराया था। और परमादिदेव के बारे में और बात की हमने कि इसकी दुश्मनी पृथ्वीराज चौहान से भी दी और पृथ्वीराज चौहान ने इसको हराया था, ठीक है। 1545 ईस्वी में शेरशाह सूरी की मृत्यु कालिंजर में ही होती है, राइट। पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में अकबर ने कालिंजर के शासक रामचंद्र को हराया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं कालिंजर के बारे में जो कि आपको याद रखने हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब बात करते हैं कालपी की, ठीक है। तो कालपी भी एक बहुत महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल है, ऐतिहासिक स्थल है। इससे जुड़े हुए जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं देखते हैं उनको। देखिए, सबसे पहले तो यही बात करते हैं कि ये स्थित कहाँ है, राइट। देखिए, ये स्थित जो है ये है जालौन में। यहाँ पर है ये उत्तर प्रदेश का जालौन जिला, और जालौन जिले में यमुना नदी के तट पर स्थित है, ठीक है। तो आपको याद रखना है, जालौन जिले में यमुना नदी के तट पर स्थित है कालपी, ठीक है। चलिए साथ ही साथ हम लोग यहाँ पर यह भी बात कर लेते हैं कि भाई जो जालौन जिला है इसके आसपास कौन कौन से जिले हैं, ठीक है। तो देखें, यहाँ पर है ये आपका औरैया जिला, राइट। उसके बाद कानपुर देहात, राइट, हमीरपुर और झांसी, ठीक है। तो इन जिलों के साथ में जालौन अपनी बाउंड्री शेयर करता है, तो इनको भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अब जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं कालपी से संबंधित उनको देखते हैं। चलिए इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं कि कालपी उत्तर प्रदेश के जालौन जिले में स्थित है, राइट। बात करते हैं नदी की कि कौन सी नदी के तट पर स्थित है, तो यह है यमुना नदी के तट पर स्थित, ठीक है। अगला फैक्ट देखें, देखिए दसवीं शताब्दी में यहाँ पर चंदेलों का शासक था, ठीक है। और उन्हीं चंदेलों चंदेलों में एक शासक के बारे में अभी हमने बात की जिसका नाम था परमादि देव, राइट। चलिए अगला फैक्ट देखते हैं। देखिए बारहवीं शताब्दी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने, ठीक है, बारहवीं शताब्दी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने ये जो कालपी है इसको दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कालपी पर विजय हासिल की और इसको दिल्ली सल्तनत सल्तनत में मिला लिया, ठीक है। तो ये भी फैक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, राइट। आगे बात करते हैं। देखिए फिरोज शाह तुगलक जो कि तुगलक वंश के एक शासक हैं, इन्हों इनकी मृत्यु के बाद जो कालपी है ये एक स्वतंत्र मुस्लिम राज्य के रूप में उभर कर सामने आया और उसके बाद से इंडिपेंडेंट रहा, राइट, काफ़ी समय तक। देखिए फिर आती है मुगलों का शासन और अकबर के समय जो मुगल साम्राज्य का एक प्रमुख नगर के रूप में उभर के सामने आया कालपी, राइट। तो आपको याद रखना है कि अकबर के समय जो कालपी है वो मुगल साम्राज्य का एक प्रमुख नगर था, राइट। ये फैक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। देखिए जो बीरबल था अकबर के दरबार में, जो बीरबल था उसके उसका जन्म जो है वो कालपी में हुआ है, राइट। और बीरबल से जुड़े हुए कुछ और फैक्ट हैं। देखिए बीरबल का रंग महल और मुगलों की टकसाल, ठीक है, टकसाल जहाँ पर सिक्के छपते हैं, ठीक है, या सिक्कों को जहाँ पर ढाला जाता है बेसिकली, राइट। तो मुगलों की सक, सक, टकसाल और बीरबल का रंगमहल, इनके अवशेष हमें कालपी से प्राप्त होते हैं। और दो इम्पोर्टेंट टीले हैं यहाँ पर जिनका नाम भी आपको याद रखना चाहिए। एक का नाम है व्यास टीला, राइट, और दूसरे का नाम है नरसिंह टीला। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो कि कालपी से संबंधित हैं, राइट। एक बार फिर से देख लेते हैं जल्दी जल्दी से करके इनको, क्या क्या हमने देखा कालपी के बारे में। देखिए इसकी लोकेशन आपको याद रखनी है, इसकी लोकेशन है जालौन जिले में। कहाँ पर है? जालौन में, ठीक है। यमुना यमुना नदी के तट पर स्थित है। दसवीं सदी तक जो है यहाँ पर चंदेलों का शासन था, राइट। बारहवीं सदी में कुतुबुद्दीन ऐबक जो कि ममलूक डायनेस्टी के फाउंडर हैं, ममलूक डायनेस्टी की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने की, इन्होंने कालपी पर विजय हासिल की और इसको दिल्ली सल्तनत में मिला लिया, राइट। फिरोज शाह तुगलक जो कि तुगलक वंश के शासक हैं, इनके बाद क्या है कि जो कालपी है वो स्वतंत्र मुस्लिम राज्य के, के रूप में उभर के सामने आया और स्वतंत्र रहा कुछ समय तक, राइट। मुगलों के समय, खासकर कि अकबर के समय, जो कालपी था वो मुगल साम्राज्य का एक प्रमुख नगर था, राइट। जो बीरबल हैं, बीरबल का जन्मस्थल है।
बीरबल के रंगमहल के अवशेष और मुगलों की टकसालों के अवशेष, ठीक है। इसका मतलब ये है कि कालपी में मुगल क्या करते थे, सिक्के ढालते थे, ठीक है, उनके अवशेष हमें प्राप्त हुए हैं कालपी से। यहाँ पर दो पौराणिक टीले हैं, राइट, तो एक है व्यास टीला और दूसरा है नरसिंह टीला। तो ये फैक्ट्स आपको भूलने नहीं है बिल्कुल भी कालपी के बारे में, ठीक है। चलिए इस देखिए इस डिस्कशन में इतना ही, इससे जो अगला डिस्कशन है वो कंटिन्यू करते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, राइट। तो बने रहिएगा साथ, thank you.